इसलिए कहा जाता है किसी को जाने बिना उस पर अपनी राय मत बनाईए कभी मत बनाईए हमेशा याद रखेंगा किसी को जाने बिना उनकी कहानी जाने बिना उन पर अपनी राय मत बनाईए हर चमकती चीज सोना नहीं है यह दोनों तरफ आ है चलो हर चमक्ती जीस सोना का मतलब हुआ किसी पर जल्दी से भरोसा नहीं करना लेकिन दूसरी तरफ यही है कि आप दूर से किसी जीस को देख कर या एक दो हरकत से आप किसी पर अपनी राए ना बना लेगी यह ऐसा है वैसा है बहुत अच्छी कहानी में आपको सुनाती हूँ एक बार एक माता-पिता अपने पुत्र के साथ ट्रेन से जा रहे थे तो सामने वाली सीट पर एक पती-पत्नी बैठे थे और बेटा यानि अच्छा बड़ा है 19-20 साल का लड़का है तो हर थोड़ी देर में वो बार-बार कह रहा है कि देखो कितना सुन्दर पेड गया है फिर कभी वो कुछा है तो देखो यह कितना सुन्दर बादल है हर थोड़ी देर में zing एसी ऐसी चीजे को बता रहा है जो सब हम रोजाना देखते हैं जो रोज देखते हैं हूं तो जो सामने वो जोड़ा बेठा था पती पती है उनको बढ़ा ब्रटा लग रहा हैं कि क्या इतना बड़ा लग कैसे बढ़ा लड़का records पिता से कि आप अपने बेटे को अच्छी डॉक्टर को क्यों नहीं दिखाते हैं पिता ने का वो ही तो किया है मैं इसे तो आ रहे हैं ले मतलब बुले मेरा बेटा बच्पन से अंधा था आज उसको आखे मिली इसे उसको हर एक चीज इतनी अच्छी लग रही है क्योंकि वो पहली बार देख रहा है इस दुनिया को इन रंगों को अब माल लीजे उस जोड़े ने प्रश्न कर लिया तो उनको पता चल गया नहीं पता चलता तो गर जाकर क्या कह रहे होते हैं क्या पागल बेटा था कह रहे होते हैं कि नहीं तो किसी को जाने बिना उनकी कहानी जाने बिना उन पर अपनी राए मत बनाए उनकी क्या कहानी है आपको क्या पता